जै भोले नाज जै शुब्शक्ति वेल्कम बैक तो अवर चैनल कैसे हैं आप सब आज हम एक वीकली रीडिंग करने जा रहे हैं फॉर देखेंगे आने वाला ये जो हफता है आप सभी लोगों के लिए कैसा रहेगा स्पेशली आपकी लाव लाइफ के लिए और करियर के है अगर आप पहली बार मेरी चैनल पे आ रहे हैं वेल्कम यू तो लेट्स बेकें लिब्रा सबसे पहले ओवर अनरजी चेक करेंगे फॉर आल दे लिब्रा पीपल इस हफते क्या अनरजी रहने वाली है लिब्रा इंक इस बाओ फिलिंग स्टक फिलिंग को डिपेंदेंट फिलिंग लिटल काइंड ऑफ यू नो फानाचली यू आपको ऐसा लग सकता है कि यस यू वांट दू मोर और आप उतना नहीं कर पा रहे हैं और हो सकता है इस बाओ स्टेबिलिटी अब शायद हो सकता है वह आपके करियर को लेकी हो सकता है शायद कुछ लोगों के लिए ह हो सकता है इस बाओ रिलेशन्शिप कि आप रिलेशन्शिप में आज समय स्मूस कर सकते हैं और वह कब आए की बिकाओ यू आपको अप्लाए हो सकता है चलिए अब बात करते हैं लव लाइफ की स्पेशली फर आल लीब्रा कैसी रहेगी śem लीब्रा okay ELI-PRA, I think it's about you are working on yourself, look at you आप अपने आपे कीतना काम कराहे है ar Services You're feeling little passionate as well. वहाँ यह औत जाए दिखाई दे रहे है And you want to want to move forward आप लोग देख रहे हैं आपको People are looking at you and they're like, you know यह अपने कैसे कर रहे है तो वो चीज़े मुझे लिब्रा के लिए स्पेशली दिखाय दे रही है and moreover it's about judgment, it's about a wake-up call एक आपको wake-up call मिल रही है कि yes you want to do good, you want to achieve, you want to look good ये सारी चीज़े मुझे लिब्रा के लिए दिखाय दे रही है and maybe you are attracted to somebody on the other hand आपके जो partner है yes of course this person is like waiting for you आपके साथ connect करना चाहते है, कोई ना कोई तो है और हो सकता है कि आपका wait कर रहे हो या right time का wait कर रहे हो और हो सकता है कि of course maybe this person is like feeling attracted to you as you are you know and something is cooking up कुछ ना कुछ तो चल रहा है Libra के round अचा कुछ के लिए हो सकता है कि देखे, I'm getting two stories or maybe you are totally choosing yourself आप सरफ अपने आपको चूस कर रहे हैं अपने आपको priority दे रहे हैं आगे की तरफ पढ़ रहे हैं अगर आपकी life में कोई नहीं है if you are totally single but you are open for a relationship और अगर किसी के साथ deal कर रहे हैं then I think love wipes and more than love okay what is अगर हम बात करें in the long run I think it's about you know something needs to be end कुछ stuck है emotions को hold किया जा रहा maybe beach में कुछ है आप लोगों के और अगर आप married connection में भी है then I think there is like कुछ ना कुछ toxic हो सकता है या कुछ ना कुछ ऐसा चीज हो सकती है जो चायद हो सकता है कि आप लोगों के relationship को bother कर रही है okay पहले हम career check करेंगे sorry कि career wise यह जो हफता है for all the Libra people कैसा रहेगा I think it's about taking a new step in a new direction because you were feeling very kind of जैसे कहते है ना कि looking up to people for कि वो क्या बोल रहा है वो क्या सोच रहा है this and that and you were literally tired of it and now you are coming and you are ready to take a leap of faith और इस हफते मुझे वोई चीज़ दिखाय दे रही है आप अपनी contentment को चूज कर रहे है आप अपने आपको चूज कर रहे है you are maybe you are traveling maybe you want to expand your work आप अपने आपको आगे बढ़ाना चाहते हैं आप छोटी सोच रही रखना चाहते हैं you know forward movement तो all in all this week seems to be good for you कुछ के लिए हो सकता है money is coming कुछ के लिए हो सकता है you are traveling कुछ के लिए हो सकता है it's about feeling good feeling content चलिए क्या guidance है Libra के लिए मुझे जहां तक दिखाए देता है कि आपको जो tension है वो जो है वो that is for a connection जाता and you want to start fresh you want to move forward लेकिन किसी चीज के वज़ा से suffer कर रहे है maybe you are suffering and yes तो आपको उस चीज को पुरानी चीजों को छोड़ के नई direction में देखने की जादा जरूरत है अगर आप still कहीं पुरानी energy में stuck है तो I think आपको नहीं एक तरफ past एक तरफ future है what you want तो वो vision create करने की बहुत जादा जरूरत है आपको इस मुझे मतलब उस context में दिखाए दे रहा है अब उचाहे आपके career को apply होता हो चाहे आपके love life को apply करता हो यह आपको देखना है तो यह थी आपके reading I hope आपको पसंद आई हो मुझे comment करके बताएगा कैसी लगी बिल्दी हो next time till then take care bye अपना बहुत बहुत ख्याल रखे